ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति आज आठ जुलाई दो हजार चौबीस बाबा के महा वाक्य मीठे बच्चे बाप समान अपकारियों पर भी उपकार करना सीखो निंदक को भी अपना मित्र बनाओ मीठे बच्चे बाप समान अपकारियों पर भी उपकार करना सीखो निंदक को भी अपना मित्र बनाओ प्रश्न बाप की कौन सी द्रश्टी पक्की है तुम बच्चों को कौन सी पक्की करनी है उत्तर बाप की द्रश्टी पक्की है कि जो भी आत्माए हैं सब मेरे बच्चे हैं इसलिए बच्चे बच्चे कहते रहते हैं तुम कभी भी किसी को बच्चे बच्चे नहीं कह सकते हो तुम्हें ये द्रश्टी पक्की करनी है कि ये आत्मा हमारा भाई है भाई को देखो भाई से बात करो इससे रोहानी प्यार रहेगा क्रिमिनल ख्यालात खत्म हो जाएंगे निंदा करने वाला भी मित्र बन जाएगा ओम शांती, रोहानी बाप बैठ समझाते हैं रोहानी बाप का नाम क्या है? जरूर कहेंगे शिव वह सबका रुहानी बाप है उनको ही भगवान कहा जाता है तुम बच्चों में भी नंबर वार पुरुसारत नुसार समझते हैं यह जो आकाश वाणी कहते हैं अब आकाश वाणी किसे की निकलती है? शिय बाबा की इस मुख को आकाश तत्व कहा जाता है आकाश के तत्व से वाडी तो सब मनुश्यों की निकलती है जो भी सब आत्माए हैं अपने बाप को बूल गई हैं अनेक प्रकार के गायन करते रहते हैं जानते कुछ भी नहीं गायन भी यहां करते हैं सुख में तो कोई भी बाप को याद नहीं करते सभी कामनाएं वहां पूरी हो जाती है यहां तो कामनाएं बहुत रहती है बरसात नहीं होती तो यग्य रचते है ऐसे नहीं कि सदैव यग्य करने से बरसात पड़ती है नहीं कहां फैमन पड़ता है भल यग्य करते है परंतु यग्य करने से कुछ होता नहीं है ये तो ड्रामा है आफतें जो आनी हैं वे तो आती ही रहती हैं कितने डेर मनुष्य मरते हैं कितने जानवर आदी मरते रहते हैं मनुष्य कितने दुखी होते हैं क्या बरसात को बंद करने के लिए भी यग्य है जब एकदम मुसल धार बरसात होगी तो यग्य करेंगे इन सब बातों को अभी तुम समझते हो और क्या जाने बाप खुद बैट समझाते हैं मनुष्य बाप की महिमा भी करते हैं और गाली भी देते हैं वंडर है बाबा की गलानी कब से शुरू हुई जब से रावन राज शुरू हुआ है मुख्य गलानी की है जो इश्वर को सर्व्यापी कहा है इसी से ही गिर पड़े हैं गायन है निंदा हमारी जो करें मित्र हमारा सो अब सबसे जास्ती गलानी किसने की है तुम बच्चों ने अब फिर मित्र भी तुम बनते हो यूँ तो गलानी सारी दुनिया करती है उनमें भी नमबर वन तुम हो फिर तुम ही मित्र बनते हो सबसे नजदीक वाले मित्र हैं बच्चे बेहद का बाप कहते हैं हमारी निंदा तुम बच्चों ने की है अब कारी भी तुम बच्चे बनते हो ड्रामा कैसा बना हुआ है यह है विचार सागर मंथन करनी की बात है विचार सागर मंतन का कितना अर्थ निकलता है कोई समझ न सके बाप कहते हैं कि तुम बच्चे पढ़कर उपकार करते हो गायन भी है यदा यदा ही धर्मश्य भारत की बात है खेल देखो कैसा है शिव जयन्ती अथवाश शिव रात्री भी मनाते है वास्तम में अवतार है एक अवतार को भी ठिककर भित्तर में कह दिया है बाप उलहना देते हैं गीता पाठी श्लोक पढ़ते हैं परंतु कहते हैं हमको पता नहीं तुम ही प्यारे स्ते प्यारे बच्चे हो, कोई से भी बात करेंगे तो बच्चे बच्चे ही कहते रहेंगे बाप की तो वह द्रश्टी पक्की हुए है, सब आत्माय हमारे बच्चे है तुम्हारे मैंसे एक भी नहीं होगा जिसके मुख से बच्चा अक्षर निकले ये तो जानते हैं कोई किस मरतबे वाला है, क्या कहें सब आत्माय हैं, ये भी ड्रामा बना हुआ है, इसलिए कुछ भी गम खुशी नहीं होती सब हमारे बच्चे हैं, कोई ने महतर का शरीर धारन किया है, कोई ने फलाने का शरीर धारन किया है बच्चे बच्चे कहने की आदत पड़ गई है बाबा की नजर में सब आत्माएं हैं उनमें भी गरीब बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि ड्रामा अनुसार उन्होंने बहुत गलानी की है अब फिर मेरे पास आ गए हैं सिर्फ ये लक्ष्मी नारायन हैं जिनकी कभी गलानी नहीं की जाती है सिरीक्रश्नी की भी बहुत गलानी की है वंडर है ना सिरीक्रश्नी बड़ा बनाओ तो उसकी गलानी नहीं है ये ग्यान कितना अटपटा है ऐसी गुईया बातें कोई समझ थोड़े ही सकते हैं इसमें चाहिए सोने का बरतन वह याद की यात्रा से ही बन सकता है यहाँ बैठे भी यथार्त याद थोड़े करते हैं यह नहीं समझते कि हम छोटी आत्मा है याद भी बुद्धी से करना है यह बुद्धी में आता नहीं है छोटी सी आत्मा वह हमारा बाप भी है टीचर भी यह बुद्धी में आना भी असंबव हो जाता है बाबा बाबा तो कहते हैं दुख में सिम्रण सब करते हैं भगवान वाच है ना दुख में सब याद करते हैं सुख में करे न कोई दरकार ही नहीं याद करने की यहां तो इतनी दुख आफते आदी आती हैं याद करते हैं हे भगवान रहम करो, क्रपा करो, अब भी बच्चे बनते हैं तो भी लिखते हैं क्रपा करो, शक्ती दो, रहम करो, बाबा लिखते हैं शक्ती आपे ही योगपल से लेलो, अपने उपर क्रपा रहम आपे ही करो, अपने को आपे ही राज तिलक दो, युक्ती बताता हूं कैसे द बताते हैं इस्टुडेंट का काम है पढ़ना डायरेक्शन पर चलना टीचर कोई गुरू थोड़े है जो क्रपा अशिर्वात करें जो अच्छे बच्चे होंगे वह दोड़ेंगे हर एक स्वतंत्र है जितना दोड़ी लगानी है वह लगाए याद की यात्रा ही दोड़ी है एक एक आत्मा इंडिपेंडेंट है भाई बहन का भी नाता छोड़ा दिया भाई भाई समझो फिर भी क्रिमिनल आई छूटती नहीं है वह अपना काम करती रहती है इस समय मनुष्यों के अंग सब क्रिमिनल है किसको लात मारी गुसा मारा तो क्रिमिनल अंग हुआ न अंग अंग क्रिमिनल है वहां कोई भी अंग क्रिमिनल नहीं होगा यहां अंग अंग से क्रिमिनल काम करते रहते हैं सबसे जास्ती क्रिमिनल अंग कौन सा है आखें विकार की आश पूरी नहीं हुई तो फिर हाथ चलाने लग पड़ते पहले पहले हैं आखें तब सूर्दास की भी कहानी है शिव बाबा तो कोई शास्त्र पड़ा हुआ नहीं है ये रत्र पड़ा हुआ है शिव बाबा को तो ग्यान का सागर कहा जाता है ये तुम समझते हो कि शिव बाबा कोई पुस्तक नहीं उठाता मैं तो नौलेजफुल हूँ बीज रूप हूँ ये स्रश्टी र उसका रचैता है बाब, बीज। बाबा समझाते हैं मेरा निवास इस्थान मूल वतन में है। अभी मैं इस शरीर में विराजमान हूँ। और कोई कहना सके कि मैं इस मनुस्य स्रश्टी का बीज रूप हूँ। मैं परमपिता परमात्मा हूँ। कोई कह नहीं सकेगा सेंसिबुल कोई अच्छा हो। उनको कोई कहे ईश्वर सरव्यापी है तो जट पूछेगा क्या तुम भी ईश्वर हो। क्या तुम अल्ला साई हो। हो नहीं सकता परंतु इस समय कोई सेंसिबुल नहीं है। अल्ला का भी पता नहीं, खुद ही कहते हैं अल्ला हूं, वह भी इंगलेश में कहते हैं ओमनी प्रेजेंट, अर्थ समझें तो कभी नहीं कहें, बच्चे अब जानते हैं शिव बाबा की जैनती सो नए विश्व की जैनती, उसमें पवित्रता, सुख, शानती सब कुछ आजाता है, शि सब जैनतीयां आजाती हैं, ये सब नई बातें बाब बैट समझाते हैं, शिव जैनती सो शिवालाय जैनती वैश्यालाय मरंती, सब नई बातें बाब बैट समझाते हैं, शिव जैनती सो नए विश्व की जैनती, चाहते हैं ना विश्व में शानती हो, तुम कितना भी समझाते हो जगते ही नहीं अज्ञान अंधेरे में सोए पड़े हैं न भक्ति करते सीड़ी नीचे उतरते जाते हैं बाप कहते हैं मैं आकर सबकी सद्गती करता हूं सुर्ग और नर्ग का राज तुम बच्चों को बाप समझाते हैं अकबारें जो तुम्हारी गलानी करती हैं उनको लिख देना चाहिए निंदा हमारी जो करे मित्र हमारा सोए तुम्हारी भी सद्गती हम जरूर करेंगे जितनी चाहिए उतनी गाली दो इश्वर की गलानी कर जो कुछ करते हैं कल्प पहले भी किया है। हम बीके तो सब की सदगती करेंगे। अच्छी तरह से समझाना चाहिए। अब लाओं पर अत्यचार तो कल्प पहले भी हुआ था। ये बच्चे भूल जाते हैं। बाप कहते हैं, बेहद के बच्चे सब हमारी गलानी करते हैं, सबसे प्यारे मित्र बच्चे ही लगते हैं। बच्चे तो फूल होते हैं, बच्चों को माबाप चुम्मन करते हैं, माथे पर चड़ाते हैं, उनकी सेवा करते हैं, बाबा भी तुम बच्चों की सेवा करते हैं. अभी तुमको ये नॉलेज मिली हुई है, जो तुम साथ ले जाते हूँ, जो नहीं लेते, उनका भी ड्रामा में पार्ट है, वही पार्ट बजाएंगे. हिसाब किताब चुक्तू कर घर्च ले जाते हैं, स्वर्ग तो देखना सके, सब थोड़े ही स्वर्ग देखेंगे. ये ड्रामा बना हुआ है, पाप खूब करते हैं, आएंगे भी तेरी से. तमो प्रधान बहुत देरी से आएंगे, ये राजबीत बहुत अच्छा समझने का है. अच्छे अच्छे महारती बच्चों पर भी ग्रहचारी बैठती हैं, तो जट गुसा आजाता है, फिर चिट्ठी भी नहीं लिखते हैं. बाबा भी कहते हैं कि उनकी मुरली बंद कर दो, ऐसे को बाब का खजाना देने से फाइदा ही क्या? फिर कोई की आँख खुले तो कहेंगे भूल हुई, कोई तो परवा नहीं करते, इतनी गफलत नहीं करनी चाहिए, ऐसे बहुत धेर हैं, बाब को याद भी नहीं करते हैं, कोई को आप समान भी नहीं बनाते हैं, नहीं तो बाबा को लिखना चाहिए, बाबा हम हर दम आपक याद करते हैं कई तो फिर ऐसे हैं जो सब का नाम लिख देते हैं फलाने को याद देना ये याद सची थोड़े है जूट चलना सके अंदर दिल खाती रहेगी बच्चों को पॉइंट तो अच्छी अच्छी समझाते रहते हैं दिन प्रति दिन बाबा गुईयां बातें समझ पॉछाते रहते हैं दुख के पहाड गिरने वाले हैं सतियुग में दुख का नाम नहीं अभी है रावन राज मैसूर का राजा भी रावन आदी बनाकर दशहरा बहुत मनाते हैं राम को भगवान केते हैं राम की सीता चोरी हुई अब वय तो सर्वशक्ति मान ठेरा उसकी चोरी कैसे हो सकती यह सब हैं अंदिसरद्धा इस समय हर एक में पांच विकारों की गंदगी है फिर भगवान को सरव्यापी कहना यह बहुत बड़ा जूट है तब तो बाप कहते हैं यदा यदा ही धर्मश्यव मैं आकर सचखंड सच्चा धर्म इस्थापन करता हूं अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते धारना के लिए मुख्यसार पहला इस गुईया वा अटपटे ग्यान को समझने के लिए बुद्धी को या याद की यात्रा से सोने का बर्तन बनाना है, याद की रेस करनी है, दूसरा, बाप की डायरेक्शन पर चल कर पढ़ाई को ध्यान से पढ़कर अपने ऊपर आपे ही क्रपा वा आशिरवाद करनी है, अपने को रास्तिलक देना है, निन्दक को अपना मित्र समझ उनकी भी बर्दान उपर से अवतरित हो अवतार बन सेवा करने वाले साक्षातकार मूरत भव। आप समान विश्व के प्यारे बन जाएंगे। उपर से नीचे आना माना अवतार बन अवतरित होकर सेवा करना। सभी चाहते हैं कि अवतार आए हैं और हमको साथ ले जाएं तो सच्चे अवतार आप हो जो सबको मुक्ति धाम में साथ ले जाएंगे। जब अवतार समझ कर सेवा करेंगे तब साक्षातकार मूरत बनेंगे और अनेकों की इच्छाएं पूर्ण होगी। सिलोगन आपको कोई अच्छा दे या बुरा आप सबको सनिह दो, सहयोग दो, रहम करो। अच्छा, Óm Shanti, Óm Shanti, Óm Shanti अच्छा, Óm Shanti, Óm Shanti, Óm Shanti